हाय फ्रेंड्स, तो यार ये पिछली बार और ये फीडबैक था और कई बार ये फीडबैक आ चुका है कि हिंदी में वीडियो क्यों नहीं बनाते। तो भाई ये मेरा पहला प्रॉपर हिंदी में वीडियो है। इससे पहले मैंने कुछ वीडियोस में थोड़ी मोटी हिंदी बोली थी, पर मुझे ऐसा लगा कि बहुत सारे लोगों को जो साउथ से या और जगहों से आते हैं उनको हिंदी नहीं समझ आती, कुछ मेरे फ्रेंड्स को, तो मैंने हिंदी अवॉइड की थी। तो यार ऐसा है कि मैं फ़िलहाल हिंदी में भी और इंग्लिश में भी वीडियो बनाऊंगा। तो भाई हिंदी वाले वीडियो को लाइक करो, सुनो एंड तक और सब्सक्राइब करो, ताकि मुझे पता चलेगा। अगर हिंदी में ज़्यादा व्यूअरशिप हुई तो मैं हिंदी में जाऊंगा। भाई हमारी तो हिंदी है ही है मातृभाषा, और अगर मिक्स्ड आता है तो मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में कंटिन्यू कर लूँगा, दो अलग अलग वीडियोस बना लूँगा। मेरा मकसद है भैया नॉलेज को शेयर करना, क्योंकि हम जितने लोग आपस में नॉलेज को शेयर करेंगे उतना ये जो उल्टा सीधा नैरेटिव चल रहा है भाई, इसको हम ठीक कर सकते हैं, अपनी राय डाल सकते हैं। ठीक है भाई, तो मैं ना यार वहीं से आगे बढ़ना चाहता हूँ जो मैंने पिछले वीडियो में बात की थी मुगलों के बारे में। अच्छा, मेरे कुछ साल पहले एक Angrez मेरा दोस्त है, उससे मेरी बात हो रही थी, तो उसने कहा यार तुम्हें पता है तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है एज एन इंडियन, कि तुम ना यार पकड़ के बैठे हो हिस्ट्री में कि मुगलों ने ऐसा किया, मुगलों ने वैसा किया। हम पे भी Normans ने राज किया था और बड़ा खूंखार राज था, लेकिन हमने उस इतिहास को भुला दिया। तो देखो हम दुनिया को कंकर करके, ठीक है, बाकी दुनिया में भी मंगोल ने कब्जा किया, चाइना पे कब्जा किया, पूरी इस्लामिक वर्ल्ड पे कब्जा किया। तो यार वो लोग तो भूल गए और देखो सब मिक्स हो गए। तो ये तुम्हारी हिंदुस्तानियों की प्रॉब्लम है। तो यार नॉर्मली तो मैं कहूँगा कि यार हमें एक Angrez को कोई एक्सप्लेनेशन देने का रीज़न नहीं बनता, जो सोचते हैं सोचें। लेकिन दो तरह के लोग हैं। एक तरह के वो लोग हैं जो कि जानबूझ के गलत नैरेटिव को बढ़ा रहे हैं, तो उनको तो हम अलग जवाब दे सकते हैं अपने नॉलेज के बेसिस पे। और दूसरा वो लोग भाई जिन्होंने हिस्ट्री में यही पढ़ा है या यही समझा है, तो यार उनको सही बताना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो अब डिस्क जो माहौल है ना वो डिबेट का माहौल है, डिस्कशन का, नैरेटिव का माहौल है। तो हमें अपना नैरेटिव जानेंगे तभी तो हम किसी को काउंटर कर पाएंगे, कभी कोई बात होगी हमसे तो, ठीक है ना। और हम हिंदुस्तानी तो हजारों साल से डिबेट करते आ रहे हैं। तो आज उसको जवाब देना है कि England के Norman इन्वेजन, बाकी चाइना और ये जो पूरा बगदाद और यहाँ पर जो इस्लाम और रशिया में जो मंगोल का इन्वेजन हुआ उनका, और India पे जो मुगलों ने राज किया, इसमें क्या फर्क है। ठीक है, तो पहले यार मैं जरा उनकी बात पर डालूं भाई, ये Norman इन्वेजन ऑफ England क्या हुआ था? तो यार ऐसा है, एक हज़ार सिक्सटी सिक्स, one thousand sixty six, एक हज़ार छियासठ में जो नॉर्मन्स थे, ये क्या थे? ये वाइकिंग्स थे जो ना ये स्वीडन नॉर्वे वाले रीजन से आए थे, और ये फ्रांस के एक इलाका है नॉर्मंडी, वहां बस गए थे, वहां क्रिश्चियन बन गए। उन्होंने England पे हमला कर दिया और किंग हेरल्ड जो कि England का ओरिजिनल राजा था, England की जो ओरिजिनल कौम जिसको एंग्लो सैक्सन कहते हैं, उन पे इन्होंने कब्जा कर लिया, ठीक है, और बड़ी ब्रूटली बाद में कब्जा किया, ठीक है। मतलब जो England की पुरानी रूलिंग क्लास थी उसको पूरा हटा दिया, तहस नहस कर दिया, जमीनें कब्जा ली और पूरे आके राजे बन के बैठ गए। और England के इतिहास में ये लोग बड़ा ही खूंखार इन्वेजन मानते हैं भाई, बड़े साल तक लोगों पे जुल्म किए, ये हुआ वो हुआ, ठीक है। जो England की रूलिंग क्लास थी वो दब के बैठ गई या स्कॉटलैंड भाग गई वगैरह वगैरह। अब उसके बाद हुआ क्या? हुआ ये कि कुछ पीढ़ियां बीती, धीरे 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 करके ये मिंगल हो गए आपस में। अच्छा, बहुत साल तक ये नॉर्मन्स अपने आप को फ्रेंची मानते थे, ये फ्रेंच बोलते थे और नॉर्मंडी को अपना घर मानते थे। नॉर्मंडी में भी इनके भाई बहन थे बहुत सारे। लेकिन धीरे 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 जब England और फ्रांस के कुछ पंगे हुए, आपको पता है England और फ्रांस के बीच में एक सौ साल का युद्ध हुआ था, हंड्रेड ईयर्स वॉर, और ऐसे कई झगड़े हुए, तो जो England वाले नॉर्मन्स थे वो तो अपने आप को इंग्लिश मानने लग गए और कुछ कॉम्प्रोमाइज भी हो गया जो पुराने एलीट थे एंग्लो सैक्सन वाले उनके साथ, और जो फ्रेंच जो नॉर्मंडी वाले थे वो अपने आप को फ्रेंच मानने लगे और इनके आपस में लड़ाइयाँ हो गई। आते आते कुछ समय बाद ये ये पूरी तरह इंग्लिश बन गए और Norman जो नॉर्मंडी वाले थे वो पूरी तरह फ्रेंच बन गए। अच्छा, बात यह है कि स्कॉटलैंड अलग था ना, लेकिन जब फाइनली स्कॉटलैंड और England मर्ज हो गए सत्रह सौ के करीब में और ये बने ग्रेट ब्रिटेन, तभी से इनका दुनिया में राइज शुरू हुआ। और हम तो हमेशा ये कहते हैं ना, अंग्रेजों ने हम पे राज किया, England ने राज किया, हमें ये नहीं पता कि स्कॉटलैंड की डिसप्रपोर्शनेटली बहुत ज़्यादा लोग थे ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी में या अलग जगहों पे आर्मी में और मर्चेंट में भी बहुत जगह इनकी बहुत बड़ी प्रेजेंस थी स्कॉटिश की भी। तो वो कहते देखो हम एक हुए तो हम दुनिया पे राज किए, सही है भाई। जरा अब वर्ल्ड ओवर मंगोल्स की भी बात कर लेते हैं। मंगोल्स ने चाइना पे कब्जा किया और मैं एक वीडियो बना चुका हूं कुबले खान पे, जंगीज़ खान की जो डायनेस्टी में था, और लेकिन उन्होंने अपना अपने आप को चाइनीज करने की पूरी कोशिश करी, वो युआन डायनेस्टी बन गए, ठीक है। मंगोलों ने जो ये इस्लामिक कैलिफेट थी बगदाद में, यहां जो तबाही मचाई, जो तबाही मचाई, उसका मतलब इस्लामिक दुनिया में बहुत बड़ा उसको माना जाता धक्का। वो जो राइज हो रहा था ना ये अरब वगैरह का, ये यहां से रुक गया था। बगदाद में डिस्ट्रक्शन कर दी थी इन्होंने। इन्होंने रशिया के बहुत सारे पोर्शंस में कैप्चर किया।
पर फिर हुआ क्या? हुआ ये क्योंकि ऐसे मंगोल्स रिलीजन के मामले में फैनेटिक नहीं थे, तो जो वहाँ ये इस्लामिक वर्ल्ड में राज करते थे, ये धीरे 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 ये मुस्लिम्स की इन्होंने लोगों से शादी वादी करी और ये इस्लाम में आ गए। जो उधर कुछ रशिया साइड रह गए थे वो उनमें मिंगल हो गए, और जो चाइना में थे उन्होंने अपने आप को चाइनीज बनने की बहुत कोशिश करी, लेकिन बाद में फिर भी चाइना में मिंग डायनेस्टी आई जिसने मंगोल राज तो हटा दिया। तो आ, और उल्टा मंगोलिया के काफी सारे इलाकों पे, जिसको इनर मंगोलिया वगैरह पे, वहां पे अब चाइना है। तो भाई इन्होंने बेसिकली चाइना ने तो हटा दिया अपना पर मंगोल राज, बाकी जो मंगोल थे वो चाइना में ही मिंगल हो गए। यही चीज इस्लामिक वर्ल्ड में हुई, रशिया में भी हुई। एक बहुत बड़ा फैक्टर, क्योंकि वहां पर वो कोई धर्म के नाम पे कट्टरपन नहीं था। Normans ने भी England पे एक बहुत बड़ा फैक्टर ये है, क्योंकि Normans England में आने से पहले क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो चुके थे, तो उन्होंने वहां जाके चर्च नहीं तोड़े। Mughals का आखिर तक ये रिकॉर्ड है कि उन्होंने मंदिर तोड़ते रहे। भाई ये जो लोग कहते हैं कि Mughals हिंदुस्तानी बन गए, उन्हें मैं एक बात बोलूंगा कि भाई बाबरनामा पढ़ लो। मैंने बाबरनामा पढ़ा है, मेरा एक वीडियो भी है बाबरनामा पे, उसको देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन मैंने दे रखा है एंड में और लिंक में। भैया वो बाबर जो है उसने बड़ी, उसके सपने थे कि वो सेंट्रल Asia पे राज करेगा, समरकंद पे राज करेगा, काबुल पे कोशिश, उसको फाइनली सक्सेस ही मिली India में, ठीक है। लेकिन वो आदमी हिंदुस्तान आके इतना क्रिप करता था ना, उसको यहाँ के फल अच्छे लगते थे ना मौसम अच्छा लगता था, सारा टाइम यहाँ के तरबूज, ये अपना मेलन ऐसे हैं, ये ऐसा है, वो ऐसा है, सारा टाइम उस आदमी की क्रिबेंस थी। तो भैया मजबूरी थी, यहाँ राजपाट मिल गया था तो यहाँ बैठ गया। चलो बाबर की बात समझते, देखो वही बाहर से आया था, शुरू में ऐसा ही होता है, कुछ डायनेस्टी कुछ सालों बाद की बात कर लेते हैं, ठीक है। आप जहांगीर के रिकॉर्ड पकड़ लीजिए, शाहजहां के, धीरे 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 सब कट्टर रहे हैं, सब रहे हैं, ठीक, कुछ ना कुछ हर एक की लाइफ इंसिडेंट्स हैं कि इन्होंने, जहांगीर का सबको पता है क्या ट्रैक रिकॉर्ड है, शाहजहां का पता है। और सबसे बड़ी बात भाई, छह जनरेशन बाद औरंगजेब को वो जजिया वापस लगाने की क्या आफत आई जो अकबर ने हटा दिया था, और मंदिर तोड़ने की अब तक तो हिंदुस्तानी बन जाना चाहिए था ना। तो हिंदुस्तानी का मतलब ये नहीं है कि आप धर्म जो मर्जी हो, हिंदुस्तान में तो हजारों साल से चलता आ रहा है। हमारे यहां पर तो अजात शत्रु का ट्रैक रिकॉर्ड है भाई, वो जैन धर्म को मानता था, बुद्ध को भी उसने डोनेट किया, बुद्धिज्म में भी। हमारे यहां तो ये चलता ही आ रहा है हिसाब किताब, राजा हर तरह के धर्म को, जैनिज्म हो, बुद्धिज्म हो, हिंदुइज्म हो, सब एक साथ चलते थे।
हमने कभी ये, हमने नहीं डिस्क्रिमिनेट किया कि बाहर से आने वाले से। अरे हम तो कनिष्क के बारे में पढ़ते हैं, कुशन जो राजा था, कनिष्क कहाँ का था? वो भी उसी सेंट्रल एशियन ट्राइब्स इलाकों से आता है जहाँ से ये बाद में आए थे, ये मुगल वगैरह आए थे। पर हमने तो कनिष्क, और कनिष्क राज भी उधर अफगानिस्तान साइड पे मेन उसका एम्पायर था, फिर भी हम गर्व से कहते भी हमारा हिंदुस्तान का राजा था। तो हमने कभी नहीं, कनिष्क ने क्यों? क्योंकि कनिष्क ने बुद्धिज्म को अडॉप्ट किया और धर्म की बात छोड़ी है, उसने वो इंडियन स्पिरिट को अडॉप्ट किया जहां पर भाई आ, हम सब धर्मों को मानते हैं वगैरह वगैरह। तो ब्रॉडली ये सब हुए, ये मुगल नहीं कर पाए। तो ये बहुत बड़ा फर्क है। बिल्कुल ठीक कह रहे हो, अगर वो मुगल इंडियनाइज हो गए होते और ऐसा माहौल बना दिया होता कि ये सब धर्म एक जैसे रह, मतलब रह पा रहे होते साथ में, तो हिंदुस्तान पे ये कोई बाहर का राज नहीं होता। लेकिन इसकी जिम्मेदारी मुगलों पे जाती है, ठीक है, ये जिम्मेदारी। और सिर्फ अच्छा, लोग एग्जाम्पल देते हैं, एग्जाम्पल देते हैं खुसरो का, जिसपे मैं एक वीडियो और बना चुका हूं, वो भी आप देख सकते हैं। बिल्कुल खुसरो का बहुत हिंदू संतों के साथ संबंध था, दारा शिकोह का एग्जाम्पल दिया था जो उपनिषद भी पढ़ता था। लेकिन सवाल ये है कि जब जब ऐसे लोग आए तो जो कट्टरपंथ थे, जो कट्टरपंथी थे मुगल कोर्ट में, उन्होंने क्या किया? अकबर बादशाह तो यही चाहते थे ना कि उनके बाद उनका पोता खुसरो बने राजा, लेकिन बना कौन? जहांगीर। दारा शिकोह को हार के कौन जीता? औरंगजेब। और सारे कट्टरपंथी किसके तरफ थे? औरंगजेब के। तो इसका मतलब कट्टरपंथियों का मुगल कोर्ट में बोलबाला था। जो, तो ये सवाल पूछना चाहिए, इसका मतलब मुगल कोर्ट में ज्यादा ताकतवर मेजॉरिटी जो थे वो कट्टरपंथ थे। तो ये एनालाइज करना चाहिए कि क्या वो कट्टरपंथ की स्पिरिट की वजह से ही ये मुगल इतनी इतने जनरेशन्स तक नहीं मिंगल हुए, और इसकी क्या वजहें हैं? बस ये फर्क है। ये नहीं कि हिंदुस्तानी जो हैं उन्होंने मुगलों मतलब वो मिंगल नहीं कर पाए, इसलिए कि उनके वहां से कट्टरपंथ खत्म नहीं हुआ, इसलिए वो England की तरह वो यूनिफिकेशन नहीं हो पाई। ठीक है, तो I hope मैंने ये बात समझा दी है कि दुनिया में ये जो आ, वो हैं अलग अलग जगह पे जहां वो मिंगल हो गए वो क्यों हो पाए, और यहां जो नहीं हुए वो क्यों हुए। ठीक है, तो अगली बार कोई आपसे Angrez ये तर्क कहे कि भाई आप आज तक मुगल उसको क्यों रोते हो, क्योंकि आखिर तक जब तक मुगलों में ताकत थी उन्होंने इस देश की मेजॉरिटी कम्युनिटी को बराबरी का दर्जा नहीं दिया। Thank you, मुझे उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा। अगर आप चाहते हैं कि हिंदी में और वीडियो बने तो प्लीज़ इस वीडियो को एंकरेज कीजिएगा। Thank you and bye.